नमस्कार, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका। पिछली क्लास थी हमारी, उसमें हमने प्रोटोकॉल्स के बारे में देख लिया, व्हाट इज प्रोटोकॉल्स हमारा एक्चुअल में होता क्या, मैंने डेफिनेशन जान लिया। लेकिन अब हम लोग बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ Protocol के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? टाइप्स ऑफ Protocol के बारे में बात करने हैं, जो कि बहुत ही अच्छा है। कैसे हमारे कितने टाइप्स के Protocol होते हैं, ये सारी चीजों पे हम लोग एक एक टॉपिक पे चर्चा करेंगे। इस वीडियो को आखिर तक आप देखते रहिएगा। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करते हैं टाइप्स ऑफ Protocol के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? टाइप्स ऑफ Protocol के बारे में बात करते हैं। अगर हम पहले तो एक बार हम लोग जान ले, एक सनसनी से ऊपर से देख लिया जाए कि क्या होता है, Protocol क्या होता है। तो, तो Protocol हमारा set of rules in which set of rules होता है जिसमें हम लोग डिजिटल कम्युनिकेशन को क्रिएट करते हैं, यानी कि फॉलो करते हैं। It determine how to data transmitted over the network, over the internet. ठीक है, हम लोग क्या कह सकते हैं कि how to data transmitted over the network, मतलब क्या है कि ये डिटरमाइन करता है कि हमें इंटरनेट को डेटा कैसे देना है। तो दोस्तों ये हमारा है डिफिनीशन। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं टाइप्स ऑफ प्रोटोकॉल्स के बारे में। तो दो टाइप्स का दोस्तों हमारा Protocol होता है। कितने टाइप्स का Protocol होता है? हमारा जो Protocol है वो टू टाइप्स का है। पहला है हमारा स्टैंडर्ड Protocol. पहला हमारा क्या है? स्टैंडर्ड Protocol है, स्टैंडर्ड Protocol है। ठीक है, पहला हमारा क्या है? स्टैंडर्ड Protocol है, जिसके बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं कि स्टैंडर्ड Protocol हमारा क्या होता है। हम बात करें अगर स्टैंडर्ड Protocol की, ठीक है, एक्चुअल में देखो Protocol में क्या होता है कि जो हमने Protocol की भी बताई थोड़ी देर पहले बात हमने आपको बताई है, उसी तरीके से क्या है कि हम इसमें भी बात करने वाले हैं स्टैंडर्ड Protocol की। तो स्टैंडर्ड Protocol हमारा क्या होता है एक्चुअल में, हम बात करें जैसे एफटीपी की, एफटीपी का नाम आपने सुना होगा, टीएफटीपी का नाम सुना होगा, एचटीटीपी का नाम सुना होगा, टेलनेट का नाम सुना होगा। तो ये सारे जो हमारे आ, ये प्रोटोकॉल्स हैं ये किसके अंदर आते हैं? D H C P, S, S M T P, ये सारे जो प्रोटोकॉल्स हैं ये स्टैंडर्ड Protocol के ही अंदर आते हैं। किसके अंदर आते हैं? स्टैंडर्ड Protocol के ही आते हैं। मैंने आपको अभी प्रोटोकॉल्स में बताया है कि मैंने एक एग्जांपल दिया था आपको कि सारी कंपनियों की बात, किसकी एग्जांपल दिया था? सारी कंपनियों की बात एक एग्जांपल दिया था। तो मैं उसी तरीके से बात करता हूं। जैसे कि मान लीजिए हमने क्या है, हमें मान लीजिए कि जियो का सिम हम यूज कर रहे हैं, आप भी जियो का सिम यूज कर रहे हो, लेकिन अगर बाय the way मान लो आप एयरटेल का सिम यूज कर रहे हो तो क्या आपसे हमारी बात नहीं होगी? बिल्कुल होगी बात। तो उसी को फॉलो करता है हमारा स्टैंडर्ड Protocol. मींस ये होता है कि किसी भी कंपनी का प्रोडक्ट हो लेकिन हमारा काम होना चाहिए। मतलब सीधा सा ये हुआ कि ये जो हमारी जहां पे किस सभी कंपनियों के डिवाइस कम्युनिकेशन करता हो, सबको एक ही स्टैंडर्ड रूल फॉलो करना पड़ता है। मतलब क्या हुआ कि हम लोगों को सबको जो है एक ही स्टैंडर्ड रूल फॉलो करना पड़ता है, ठीक है, एक ही स्टैंडर्ड रूल फॉलो करना पड़ता है। बात समझ में आ रही है? एक ही स्टैंडर्ड रूल हमारा सबको फॉलो करना पड़ता है, उसको हम लोग कहते हैं स्टैंडर्ड Protocol. क्या कहते हैं उसको? उसको हम लोग कहते हैं स्टैंडर्ड Protocol. मींस ये होता है कि सारे रूल्स, मतलब एक ही रूल्स सारे कंपनियों को जो फॉलो करना पड़े उसको हम लोग कहते हैं स्टैंडर्ड Protocol. क्या कहते हैं उसको? उसको हम लोग कहते हैं स्टैंडर्ड Protocol. जो हमारा दूसरा होता है, अगर हम बात कर लें दूसरे की, दूसरे की बात अगर हम कर लें तो दूसरा हमारा क्या है? प्रोप्राइटरी प्रोटोकॉल्स होता है। क्या है? प्रोप्राइटरी प्रोटोकॉल्स होता है। तो मैंने पहला देख लिया कि जो सारी कंपनियों, जो मतलब जो सारी कंपनियां हमारी होती हैं, अगर वो एक ही रूल फॉलो करें, सारी कंपनियां हमारी एक ही रूल फॉलो करें तो उसको हम लोग स्टैंडर्ड Protocol कहते हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि जो हमारा प्रोप्राइटरी, प्रोप्राइटरी मतलब आप जानते हो कि वो पर्टिकुलर वे होता है, वो पर्टिकुलर वे होता है जिसे आप एक और एक प्राइवेट वे में यूज करते हैं। प्राइवेट वे का मतलब होता है निजीकरण, यानी कि आपका निजी वे, क्या मतलब हुआ? आपका निजी वे जो होता है उसको हम लोग कहते हैं प्रोप्राइटरी। क्या कहते हैं उसको हम लोग? प्रोप्राइटरी कहते हैं। प्रोप्राइटरी, बात समझ में आ रही है? ठीक है, प्रोप्राइटरी Protocol हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या है? प्रोप्राइटरी Protocol. मतलब ये हुआ, सीधा समझ लीजिए कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया स्टैंडर्ड Protocol की हमने बात की, तो मैंने आपको बताया कि उसमें सारी कंपनियां एक ही रूल को फॉलो करती, लेकिन मैं बता दूं इसमें प्रोप्राइटरी Protocol में, तो प्रोप्राइटरी Protocol का जो इशू है वो ये है कि आपका निजी मामला है। मींस सपोज दैट मान लीजिए कि गवर्नमेंट की कोई कंपनी है, गवर्नमेंट का कोई ग्राउंड है, गवर्नमेंट का कोई पार्क है, उसमें सारे लोग जाते हैं, हिंदू मुसलमान गरीब अमीर सब जाते हैं, लेकिन किसी का अगर प्राइवेट पार्क है तो क्या उसमें सारे लोग अलाउड होते हैं? नहीं होते हैं। वही हाल है हमारा स्टैंडर्ड और प्रोप्राइटरी का, वही हाल है। मींस ये हुआ कि जो हमारा प्राइवेट पार्क है उसमें सारे लोग जा नहीं सकते, और स्टैंडर्ड Protocol की बात करें तो उसमें सारी कंपनियां घूम के चले जाती हैं, मस्ती मौज करके चले जाते हैं, लेकिन उसको यूज करने के लिए, उसको यूज करने के लिए आपको कोई अमाउंट देना पड़ता है, कोई चार्ज पे करना पड़ता है, उसको हम लोग कहते हैं प्रोप्राइटरी Protocol. क्या कहते हैं? ध्यान समझ लीजिए हमारी बात, उसको हम लोग कहते हैं प्रोप्राइटरी Protocol. मींस ये हुआ कि सारे रूल्स रेगुलेशन यहां पे अप्लाई होते हैं पर्टिकुलर निजीकरण मामले में, कि इस तरीके से हमारा जो है, अगर हम लोग इसका एग्जांपल देखें, फॉर एग्जांपल अगर हम लोग प्रोप्राइटरी Protocol का एग्जांपल देखें तो हमारा एप्पल सबसे अच्छा मैक है। मैक का मतलब होता है मेक एंड टास्क कंप्यूटर। क्या होता है? ध्यान सुनिए, ध्यान सुनिए, सुनिए, मैक का मतलब होता है make and task computer. Make and task computer जो कंपनी है उसने एक एप्पल नाम का प्रोडक्ट क्रिएट किया है, वो पर्टिकुलर वे में यूज करता है। मींस क्या हुआ, वो पर्टिकुलर वे में यूज करता है। उसके दो फंक्शंस होते हैं। जो हमारा मैक कंपनी होता है ये क्या करता है, इसके दो फंक्शंस होते हैं, ये एप्पल क्रिएट करता है, जिसको हम लोग आईफोन के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? आईफोन के नाम से जानते हैं। लेकिन अगर हम बात करें लैपटॉप के वे में, इसको हम लोग मैकबुक के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? मैकबुक के नाम से जानते हैं। तो ये हमारा एप्पल का जो प्रोडक्ट होता है, इसमें दो तीन पर्टिकुलर ऑप्शंस होते हैं। जैसे हमारा इमेज क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, आई मैसेज होता है। दूसरा क्या होता है, दूसरा हमारा एप्पल टॉक होता है। पहला हमारा क्या होता है, आई मैसेज होता है। दूसरा हमारा क्या होता है, एप्पल टॉक होता है। तो अगर ये बात जान लीजिए, अगर इस ऐप को आप लोगों को यूज करना है, दूसरे फोन में यूज करना है, तो आपको पेमेंट देना पड़ेगा। मतलब, मतलब, मतलब क्या हुआ कि आप अगर कोई प्रोप्राइटरी स्टैंडर्ड Protocol का यूज कर रहे हो तो आपको उसका एडिशनल पेमेंट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? एडिशनल पेमेंट करना पड़ेगा। मींस पर्सनल एरिया इसको हम लोग कहते हैं। क्या कहते हैं? पर्सनल एरिया। विदाउट परमिशन आप कुछ भी नहीं कर सकते, विदाउट परमिशन आप कुछ भी नहीं कर सकते। आपको इसके लिए आपको चार्ज पे आउट करना पड़ेगा। तो ये हमारा होता है प्रोप्राइटरी Protocol। मैं एक एक प्रॉपर्टीज ऑफ Protocol की बात करने वाला हूं। स्टैंडर्ड Protocol के अंदर जितने भी आते हैं सारे प्रोटोकॉल्स के एक एक वीडियोस हमारे मेंटेन होंगे। दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए हो तो एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि आप लोग कोई सुझाव देना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उस कमेंट को देख करके आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।